हेलो नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको क्लास 10th science के most important objective question answer बताने वाला हूं, जो आपके बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से आप इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखेंगे। और देखिए, हमने आपके आसानी के लिए इसका आंसर भी इसके नीचे में डाले हुए हैं ताकि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर करवा पाएँ। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट अंत तक देख लेते हैं ना, तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है। इसी वजह से आप ध्यान से इसको देखेंगे। इसका प्रथम क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मिट्टी, यानी कि डी जो है ना, ये मिट्टी जो है ना, ये लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निर्गत और अभिलंब के बीच के कोण को कहते हैं, क्या कहते हैं? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि निर्गत कोण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस माध्यम में अपवर्तनांक का मान होता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समान दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूर दृष्टि वाले आंखें साफ साफ देख सकती है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, यानी कि दूर की वस्तुओं को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कांच प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश के स्पेक्ट्रम में किस रंग का सुझाव अधिक है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी, यानी कि बैगनी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस उपकरण में धन और लरन का चिन्ह नहीं होता। इसका आंसर हो जाएगा आपको कुंडली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 10 एम्पियर और 20 एम्पियर के दो प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध होगा। इसका आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि 30 एम्पियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 12 वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच 2 कूलाम आदेश को ले जाने में कार्य किया जाता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको 24 जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत फ्यूज काम करता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, यानी कि धारा के उष्मीय प्रभाव पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यदि किसी नरम लोहे को धारावाही कुंडली में के गर्भ में रख दिया जाए तो क्या बनता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, विद्युत चुंबक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1 किलोवाट तुल्य है किसके। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 3.6 गुना 10 जूल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि यूरेनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल से होकर विद्युत धारा प्रभावित करने पर जल का अपघटन होता है। H2 और O2 मुक्त होता है तो H और O के आयननों का अनुपात है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि 2:1। नेक्स्ट क्वेश्चन है भोजन का पचना तथा पकाना किस प्रकार की अभिक्रिया है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, अपचयन अभिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रासायनिक समीकरण Fe + H2O अभिक्रिया करके Fe3O4 + H2 को संतुलित करने पर जल में अणुओं की संख्या होगी। इसका आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि 4 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोडियम क्लोराइड के जलीय घोल के विद्युत धारा प्रभावित करने पर यह वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी, क्लोरोक्षार प्रक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चीनी का आणविक सूत्र क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारा शरीर किस पीएच परास के अंदर कार्य करता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी, 7 से 7। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि लिथियम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में कौन आयनिक यौगिक है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, CaCl2। Next question है कि निम्नलिखित में कौन उपधातु है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि Sb। Next question है कि प्रथम कार्बनिक यौगिक यूरिया का संश्लेषण किसने किया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि बोहर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कैल्शियम कार्बाइड जल के साथ अभिक्रिया कर देता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, एथाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन समावयवी है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि C2H5OH और CH3OCH3। Next question है वर्ग 1 के तत्व कहलाते हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि क्षार धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधों में श्वसन क्रिया के अंतर्गत ADP से टूटने से कितनी ऊर्जा मुक्त होती है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पादप में जाइलम उत्तरदायी है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको जल का वहन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूखा परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा आपको कॉकरोच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिवर्त क्रिया क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि सभी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोमल मस्तिष्क सुरक्षित रहता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि मस्तिष्क गुहा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिकाएं कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि तंत्रिका कोशिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुकुलन द्वारा प्रजनन किसमें होता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि अमीबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फूल में नर जनन अंग होता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, वर्तिकाग्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य के 22 जोड़े क्रोमोसोम को क्या कहते हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि ऑटोसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पक्षी और चमगादड़ के पंख हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि समजात अंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राथमिक उपभोक्ता कहलाते हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको शाकाहारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओजोन के एक अणु में परमाणुओं की संख्या होगी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि 30 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेट्रोलियम का उपयोग होता है किसमें? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको इनमें से सभी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोयला का मुख्य स्रोत क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि पौधे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए। तो my dear students, हमने 41 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व किए, इनमें से आपका कितना सही हुआ है आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तांबे की तार की एक आयताकार कुंडली किसी चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णी गति कर रही है तो इस कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा में कितने परिभ्रमण के पश्चात परिवर्तन होता है? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि आधे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन पुनरुद्भवन का उदाहरण है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि अमीबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा अजैव निम्नीकरण कचरा है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि थर्मोकोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टिंडल प्रभाव प्रकाश की कौन सी परिघटना को प्रदर्शित करता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि प्रकाश का परिकरणन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुष्प का नर जननांग कहलाता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि पुंकेसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको CaOCl2। Next question है कि निम्न में कौन गंगा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो गंगा में मछली पालना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दांतों को साफ करने के लिए दंत मंजन प्रायः होता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए क्षारीय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्लोरीन के परमाणु की बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि 7 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुरंगम किस राज्य में जल संग्रहण व्यवस्था है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायुमंडल में प्रकाश का कौन सा रंग यानी कि वर्ण अधिक परिकिरण करता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि नीला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि कूलाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समान अनुशिथिलन रक्त दाब होता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि 80 mm। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें कौन पादप हार्मोन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको साइटोकाइनिन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चालक का प्रतिरोध निर्भर नहीं करता। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी चालक में प्रवाहित विद्युत धारा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धोबिया सोडा का रासायनिक सूत्र है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको NaHCO3। Next question है कि रुधिर का कौन सा अवयव रक्त स्राव को रोकने में मदद करता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी प्लेटलेटस। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में कौन सा जीवाणु जनित रोग नहीं है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, मस्सा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा पर्यावरण अनुकूलन नहीं है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मोटरसाइकिल से चलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस धातु का गलनांक सबसे कम है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि Na sodium. Next question है निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है? तो याद रखेंगे उत्तल लेंस का फोकस दूरी धनात्मक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सा उपधातु है? तो इनमें से जो है ना आपको Ge जो है ना एक उपधातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा अधातु कमरे के तापमान पर तरल अवस्था में पाया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि ब्रोमीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा स्वच्छ ऊर्जा स्रोत है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको प्राकृतिक गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी, इनमें से सभी यानी कि पर्णहरित भी होगा, सूर्य का प्रकाश या कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा संबंध सत्य है? इसका करेक्ट आंसर हो जाए आपको V बराबर IR। Next question है कि निम्न में से कौन एक लिंगी पुष्प है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको गुलाब पुष्प। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन एक उभयलिंगी जंतु है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको एक केंचुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पादपों में पाए जाने वाला वृद्धि हार्मोन निम्न में से कौन सा है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको जिब्बेरेलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा हाइड्रोकार्बन सबसे सरल यौगिक है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मीथेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको CaCO3। Next question है किस अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है? किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको काला प्रतीत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेरु रज्जु निकलता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, प्रमस्तिष्क से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अतिभारण के समय विद्युत परिपथ में विद्युत धारा का मान। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि परिवर्तित नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी कोश में इलेक्ट्रॉनों को अधिकतम संख्या होती है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि 2n2। Next question है कि ओजोन परत किस हानिकारक विकिरण से पृथ्वी को सुरक्षा प्रदान करती है? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि पराबैंगनी विकिरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध बनते हैं? इसका आंसर हो जाएगा आपको द्वि आबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारा शरीर का पीएच परास के बीच कार्य करता है, यानी कि हमारा शरीर किस पीएच परास के बीच कार्य करता है? इसका आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि 7.0 से 7.8। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट और अंतिमा क्वेश्चन है कि नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको कॉर्निया के बाहर पृष्ठ पर। तो my dear students, इसमें जितना भी प्रश्न हमने बताए थे ना, ये आपके बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से आप इसको एक दो बार करके देख करके जाएंगे और आप अपने रिजल्ट को यकीन मानिए बेस्ट बना करके आएंगे। बाकी बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, बिंदास होकर के अपने एग्जाम को देना है। और आपको ये सोचना है कि ये तो शुरुआती दौड़ है, ऐसे ऐसे कितने एग्जाम हमको निकालना है, ये तो प्रथम बार है। इसी वजह से आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है और लगन से आपको एक एक क्वेश्चन को लिखना है। बाकी ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए होंगे तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करके ही जाएंगे। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।